तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी अच्छे ही होंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं टेक्निकल गौरव और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आज किसी को नए वीडियो में आपके अपने YouTube channel technical GR पे। तो अभी दोस्तों देखिए, आप जो वीडियो के अंदर फ़ोन देख पा रहे हैं, देखिए सबसे पहले तो मैं आपको इसका मॉडल दिखा दूं। दोस्तों देखिए, ये जो फ़ोन है Redmi 9 Prime mobile है, ठीक है दोस्तों, इसका मॉडल है Redmi 9 Prime। अभी देखिए इस फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम क्या है, आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, देखिए डिस्प्ले में आप नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको यहाँ पर safe mode लिखा हुआ नजर आ रहा होगा। तो दोस्तों इस फोन के अंदर safe mode एक्टिवेट हो गया है। यदि कभी भी आपके सामने ऐसी प्रॉब्लम आती है, आपके Redmi 9 Prime mobile के अंदर safe mode एक्टिवेट हो जाता है, तो आप उसे किस तरीके से बंद कर सकते हैं, वो भी बिना फ़ोन को हार्ड रीसेट किए, बिना सॉफ्टवेयर कराए, और ना ही आपके फ़ोन का कुछ भी डेटा लॉस होगा। जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ, बस आपको इसे फॉलो करना है और इसी ट्रिक को अपने फ़ोन पे अप्लाई कर देना है। हंड्रेड परसेंट आप अपने फ़ोन का safe mode बंद कर सकते हैं और कोई भी डेटा लॉस वगैरह नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, किस तरीके से safe mode को बंद किया जाता है आइए जान लेते हैं। लेकिन दोस्तों प्लीज़ उससे पहले मैं चाहूँगा, यदि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि हमारे आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अभी दोस्तों देखिए, मैं वीडियो के अंदर कट नहीं लगाऊंगा, बस आप ध्यान से देखना और अच्छे से समझना। देखिए जब आपके फ़ोन के अंदर safe mode आ जाए, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं safe mode एक्टिवेट है, ठीक है, ये देखिए। तो आपको करना ये है, फ़ोन का जो पावर बटन होता है, जब आप फ़ोन को चालू बंद करते हैं, आपको इसको दबा के रखना है, ठीक है। जब आप इसे दबा के रखेंगे, इस तरह के चार ऑप्शन आपके फ़ोन के अंदर आ जाएंगे। देखिए ये इस तरह के। अभी आपको इनमें एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर रीबूट लिखा हुआ, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। फिर से आपको रीबूट पर ही क्लिक कर देना है। अभी आपका फ़ोन ऑफ हो जाएगा, इसे आपको ऑन नहीं करना है, ये अपना आप ही ऑन होगा, बस आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है। जैसे ही अपना फ़ोन जो है ये प्रॉपर ऑन हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट फ़ोन का safe mode बंद हो जाएगा। और देखिए साथ ही मैं आपको एक बात और बता दूं, यदि आपने अपने फ़ोन को रीबूट कर लिया, आपका फ़ोन ऑफ हुआ और फिर ऑन भी हो गया, लेकिन safe mode फिर भी नहीं बंद हुआ, तो आपके फ़ोन का जो वॉल्यूम बटन होता है ना, जिससे आप आवाज़ घटाते हैं, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी, तो पहले आप इसे ठीक करा लेना। जब आप इसे ठीक करा लेंगे उसके बाद आप अपने फ़ोन को रीबूट कर देना। इस तरीके से हंड्रेड परसेंट आपके फ़ोन का safe mode बंद हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर वीडियो के अंदर कोई कट नहीं लगाया है और आपने यहाँ पर देखा जैसे मैंने फ़ोन को रीबूट किया, हमारा फ़ोन ऑफ हुआ, ऑफ होकर के हमारा फ़ोन ऑन भी हो चुका है। और अभी आप डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे कोई भी इसके अंदर safe mode नहीं है। चलिए मैं आपको इसका लॉक भी खोल के दिखा देता हूँ फ़ोन का। देखिए हमने फ़ोन का लॉक भी खोल दिया है और अभी इस फ़ोन के अंदर कोई भी safe mode नहीं है, यानी कि इस फ़ोन का safe mode बंद हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप Redmi 9 Prime mobile का safe mode बंद कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे समझ गए होंगे। तो मिलते हैं फिर से ऐसी कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।